बारे में जो घातक से घातक हमले को जहलने में शक्षम है वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज हमारे चैनल अन्नुन फैक्ट सिंदी को सब्सक्राइब करें और घंटे को भी दबा दो कैडिलक वन दोस्तो कैडिलक गाड़ी दुनिया की सबसे शुरक्षित कारों में से एक है इस कार को अमेरिका के राष्टपती के लिए बनाया गया है फिलाल इस गाड़ी में डॉनल्ल ट्रम्ट ट्रैवल करते हैं दोस्तो इस गाड़ी के नीचे अगर बॉम भी फट जाए तो इसे कुछ भी नहीं होगा हर तरह के हमले को जहल सकती है ट्रम्ट की ये कार और दोस्तो इस कार को दुनिया में दब बीश्ट के नाम से भी जाना जाता है ये 8 टन की वजनी कार नुकलियर हमले को भी जहल सकती है इसके अलावा इसमें ऑक्सिजन की सप्लाई भी दी जाती है और ये गाड़ी हर तरह के कैमिकल एटैक को जहलने में भी शक्षम है इसमें नाइट विजन कैमरा जीपी स्टैकिंग के साथ ही सैटलाइट कॉम्निकेशन सिस्टम भी लगा हुआ है और इस कार का फ्यूल टैंक भी स्पेशल फॉर्म से कवर्ड है जिसकी वज़े से किसी पुरी कारण से ब्लास्ट नहीं हो सकता और दबीस्ट कार के टैर कभी भी पंचर नहीं होते इस कार के सीसे 5 इंच मोटे हैं जो हर तरह के बुलेट्स को जहल सकते हैं BMW 760 Li इंडिया में शायद भौती कम लोग होंगे जो मुकेश अंबानी जी को नहीं जानते होंगे और दोस्तो मुकेश अंबानी जिन कारों में चलते हैं उनकी गिंती महंगी गाड़ियों में होती है अंबानी जी की BMW 760 Li कार भारत की सबसे ज़्यादा महंगी कारों में से एक है और दोस्तो हमारे देश के प्रधान मंतरी भी इसी गाड़ी से चलते हैं दोस्तो अंबानी जी की कार की खिड़की में लगा बुलेट प्रूफ कांच 1500 किलोग्राम का है और इस गाड़ी में डबल लेयर बुलेट प्रूफ टायर लगे हुए हैं जो की 305 किलोमेटर की रफतार से चलने में शक्षम है और सिर्फ 3.7 सेकिट में ये गाड़ी 100 किलोमेटर की रफतार से दौर सकती है ये कार छोटे मोटे बलास्ट को भी जेल सकती है इसके साथ कार को लेंड माइन्स के लिए भी टेस्ट किया जा चुका है और इस कार के पैट्रोल टैंक में कभी भी आग नहीं लग सकती क्योंकि पैट्रोल टैंक को सेल्फ सिलिंग कैवलर से बनाया गया है और एमरजेंसी के दौरान इस कार में लगी ऑक्सिजन का इस्तमाल बहुत असानी से किया जा सकता है इतनी जादा शुरक्षित होने की वज़े से इस कार की कीमत साड़े आठ करोड रुपे है कॉमबेट T98 दोस्तो कॉमबेट कार रशिया देश की एक आर्म कार है दोस्तो इस कार की सवारी करने के बाद हर इंसान इसे अपना बनाना चाता है क्योंकि ये कार सुरक्षित होने के साथ पुरी तरह से एक लगजरी कार भी है इस कार का एंटीर वेल मचली के चम्डे से त्यार किया गया है इस कार पे हमलावर चाहे कितनी भी फाइरिंग कर ले इस कार में बैठे व्यक्ति को कुछ भी नहीं होगा बुलेट प्रूफ होने के साथ ये कार लैंड माइन्स और छोटे मोटे धमाकों को भी जेल सकती है कार के अंदर एक एडवांस मल्टी मेडिया सिस्टम, सेटलाइट नैविगेशन और यातियों के लिए एक छोटी से फ्रिज भी दी गई है और इसके साथ साथ आप कार के अंदर खुद का टेंप्रेचर भी सेट कर सकते हो और इस कार की रफ़तार की बात करें तो ये 180 किलोमेटर पर आवर की रफ़तार से भी दौड सकती है दोस्तो ओडी कार अपनी लग्जरी और स्पोर्स कार के लिए जाने जाती है लेकिन ओडी लाँच कर चुकी है कंपनी की अब तक की सबसे सुरक्षित कार ओडी कंपनी की A8L सेक्यूरिटी सुरक्षित होने के साथ एक लग्जरी कार भी है इस कार के उपर दुनिया की सबसे सुरक्षित माने जाने वली B7 परच चड़ी हुई है कैमिकल हमले के साथ इस कार पर AK47 की गोलियों का भी कोई असर नहीं पड़ेगा ओडी कंपनी का दावा है कि इस कार पर चाहे कितने भी गोलिया चलाए जाएं अंदर बैठे सवारी को कुछ भी नहीं होगा इस कार का हर दरवाजा 160 किलो ग्राम का है जिसे खोलने के लिए अच्छी खासी हिम्मत चाहिए ये कार M60 कैटिगरी के हतियारों और मशीन गन से हुई फाइरिंग और बम धमाकों को भी जेल सकती है बात करें इसके फीचर की तो कार का टारक पंचर होने के बाद भी ये कार 80 किलोमेटर परावर की स्पीड से चल सकती है और किसी वज़े से कार में आग लग जाए तो ये कार उस आग को भुजाने में भी शक्षम है दोस्तो इस कार को अपना बनाने के लिए आपको 9 करोड 15 लाख रुपे खर्च करने पड़ेंगे Mercedes S600 Pullman Guard दोस्तो आपने ये कार तो देखी ही होगी अगर आप लोगों को नहीं पता तो मैं आपको बता दूँ कि इस कार में हमारे दिश के प्रेजिडेंट चलते हैं इस कार को लेंडन की क्यून अलिजाबेट भी इस्तमाल कर चुकी है इस कार की शुरक्षय की बात करें तो ये मशीन गन, शौट गन के हमलों को भी जहल सकती है और कार के अंदर हर तरह की हाई टेकनलोजी फंसन दिया गया है और कार में फ्रीज, क्लाइमेट कंट्रोल और प्रेजिडेंट के लिए डिरेट सैटलाइट कनेक्शन का फीचर भी दिया गया है अगर किसी कारन से कि इस कार में आग लग जाए तो ये कार आग को भुछाने में भी शक्षम है और सिर्फ एक बटन दबाने से कार की हरे खिड़की ट्रांस्पेरेंट हो जाती है ये कार खत्रे की स्थिति में सिर्फ 6.7 सेकेंड में 100 किलोमेटर परावर की रफ्तार से दोड़ सकती है कार का वजन जादा होने के कारण इसमें V12 बाइट अर्बो इंजन लगा हुआ है इस कार का कुल वजन 5000 किलोग्राम है इस कार की कीमत की बात करें तो ये 11 करोड रुपेगी है दोस्तों इन में से कौन सी कार आते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं और आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके घंटी दबा दें और हमारी वीडियो को वट्सेप पे सिर करके हमें सपोर्ट करें ताकि ऐसी ही इंटरस्टिंग वीडियो हम आपके लिए लाते रहें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और आपके लिए लाते रहें